अक्सर बच्चे प्रश्न किया करते हैं कि सर बताइए चमगादड़ पक्षी है कि नहीं? तो मैं यहाँ पर एक बात स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि चमगादड़ पक्षी नहीं है, बल्कि यह आकाश में उड़ने वाला एक स्तनधारी प्राणी है, क्योंकि यह प्रजनन में सीधे बच्चे पैदा करता है तथा अपने बच्चों को दूध पिलाता है। पक्षियों की तरह चमगादड़ अंडे नहीं देते। बच्चों, इस धरती पर इनकी एक हज़ार से भी अधिक प्रजातियाँ पाई जाती हैं। इस लिहाज से यह रोडेंटिया यानी कृंतकों के बाद स्तनधारियों के दूसरे सबसे बड़े कुल का निर्माण करते हैं। समूल रूप से ब्लूमेनबाक सन सत्रह के वर्गीकरण के अनुसार इनका वैज्ञानिक नाम Chiroptera है। चमगादड़ उल्टे लटकते हैं क्योंकि उल्टे लटके रहने से ये बड़ी आसानी से उड़ान भर सकते हैं। पक्षियों की तरह वे ज़मीन से उड़ान नहीं भर पाते क्योंकि इनके पैर व पंख भरपूर उठान नहीं दे पाते, जो इनके उड़ने के लिए आवश्यक है। और इनके पिछले पैर इतने छोटे और अविकसित होते हैं कि वो दौड़कर गति नहीं पकड़ सकते। हाँ, ये ज़मीन पर अगर चलते भी हैं तो अपने पंख के सहारे चलते हैं, जो देखने में फ़िल्मों में दिखाए जाने वाले भूतों की चाल की तरह होते हैं। चमगादड़ रात्रिचर प्राणी हैं। स्वभाव से बड़े आकार वाले चमगादड़, जिसे माइक्रोकायरोप्टेरा कहा जाता है, ये फलभक्षी होते हैं और छोटे आकार वाले यानी माइक्रोकायरोप्टेरा कीटभक्षी होते हैं। इस तरह से इनकी बड़ी प्रजाति जहाँ किसानों के लिए हानिकारक होती है, वहीं इनकी छोटी प्रजाति कीटों का भक्षण कर किसानों की फ़सलों की रक्षा करती है। ये सोते समय गिर क्यों नहीं जाते? इसका कारण ये है कि चमगादड़ के पैरों की नसें इस तरह व्यवस्थित हैं कि इनका वज़न ही इनके पंजों को मजबूती के साथ पकड़ने में मदद करता है।
बच्चों, चमगादड़ में कुत्ते, बिल्ली, सियार, भेड़िए की तरह रेबीज रोग के वायरस होते हैं। अतः चमगादड़ के काटने पर डॉक्टर रेबीज का टीका लगाने की सलाह देते हैं। कुछ लोग चमगादड़ को कोरोना जैसी महामारी के फैलने का दोषी मानते हैं और इनकी जान के दुश्मन बन बैठते हैं। पर मैं यहाँ पर एक बात स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि अभी तक वैज्ञानिकों को चमगादड़ से कोरोना के वायरस के फैलने के पुख्ता सबूत नहीं मिले हैं। यह सिर्फ एक अफवाह ही है। अतः इन प्राणियों को मारे नहीं, इन्हें इनके प्राकृतिक आवासों में रहने दें, क्योंकि इनका रहना हमारे लिए तथा हमारे इकोसिस्टम के लिए बहुत ही ज़रूरी है। बच्चों, मैं अपने चैनल पर इस तरह के वीडियोज़ अक्सर लाता रहता हूँ। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें और यदि इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि इस चैनल की हर नोटिफिकेशन आप तक सुगमता से पहुंचती रहे। नमस्कार।